नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग। आज हम इस वीडियो में यहाँ से क्वेश्चन प्रैक्टिस स्टार्ट करेंगे ज्योमेट्री चैप्टर से। यहाँ तक हमने लास्ट वीडियो में कर लिए थे। तो देखो भाई, ये क्वेश्चन है इन ट्रायंगल टी ए पी। अब पहली बात तो ये है कि आपको ट्रायंगल टी ए पी बनाना पड़ेगा। देखो ये मेंस लेवल के क्वेश्चन है भाई, टी पी ए या टी ए पी है, ठीक है। उसके बाद देखो एंगल ये ए बोल दिया है साठ डिग्री, टी ए हमें बोल दिया है छः, ए पी हमें बोल दिया है आठ, K is the mid point on A P, A P के ऊपर के एक इज मिड, के एक मिड पॉइंट है। A line from K is produce to meet T P, क्या है, a line from K is produce to meet T से पी मिलती है। वो कैसे मिलेगी भाई टी से पी, मैं समझा नहीं। K is mid point on A P, a line from K is produce to meet T से लेके पी, नहीं, to meet T P at O, यार आगे भी नहीं पढ़ा ना, ये ओ पॉइंट, ठीक है। अच्छा उसके बाद क्या है, सच दैट ए के ओ एक सौ बीस डिग्री है, ए के ओ ये एक सौ बीस डिग्री है। Find the length of O से लेके के की लेंथ निकालनी है। सबसे पहले तो क्वेश्चन में बोला गया है कि ये मिड पॉइंट है, तो मिड पॉइंट है तो जो इसकी लेंथ होगी वही इसकी लेंथ होगी, जो इसकी होगी वही इसकी होगी, होगी कि नहीं होगी? हाँ भाई। अच्छा अब कोरस्पॉन्डिंग एंगल के हिसाब से ये पैरेलल लाइन होगी, तो ये जो एंगल है वही एंगल ये होगा, ये भी साठ डिग्री होगा, होगा कि नहीं होगा भाई? हाँ बिल्कुल होगा। ये पैरेलल होंगी, हाँ जी ये भी पैरेलल होंगी। के से लाइन खींचोगे तो अपोजिट साइड पे भी मिड पॉइंट पे ही जाके तो मिलेगी, हाँ मिलेगी ओ पॉइंट पे, ठीक है, क्योंकि ये मिड पॉइंट है तो ये अगर आप सीधी लाइन खींचोगे तो ये इस लेंथ का मिड पॉइंट ही तो होगा, हाँ बिल्कुल होगा। टी ए हमारी छः है और ओके की वैल्यू क्या होगी, टी ए बोल रखा ना, तो सीधी सी बात है, जब आपने देख लिया ये ट्रायंगल और बड़ा ट्रायंगल सिमिलर हैं, तीनों साइड बराबर हो गई, ये एंगल है वही एंगल ये होगा, तो भैया दो साइड और एक एंगल के हिसाब से हमारी थ्योरम लग जाएगी। तो भैया ये इसकी जो लेंथ होगी वो किसके आ, क्या होगी, तो इस, तो इसकी ओके की जो लेंथ होगी वो क्या होगी, वो होगी भैया इसकी हाफ, तो हाफ कर दो, छः का हाफ कर देंगे, दो दो तीन छः, तीन इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा। ए ऑप्शन हमारा यहाँ पे ठीक हो जाएगा। ये मिड पॉइंट थ्योरम से किया है, हाफ होना चाहिए, मिड पॉइंट थ्योरम वाला कंसेप्ट है भाई। उसके बाद है भाई ये क्वेश्चन देखो, ट्रायंगल है हमारा P Q R, P Q R, S और टी मिड पॉइंट है ऑन इसके ऊपर भैया ये मिड पॉइंट है दोनों। एंगल पी जो है हमारा वो बोल दिया है पिचहत्तर डिग्री है, एंगल आर हमें बोल दिया है चालीस डिग्री है, देन एंगल एस की वैल्यू निकालनी है। तो भैया एक बात देखो, ये मिड पॉइंट है, ये बराबर रेखा होगी, अच्छा तो ये मिड पॉइंट है, तो ये जो एंगल होगा वही एंगल ये होगा, कोरस्पॉन्डिंग एंगल बराबर होते हैं, तो ये चालीस डिग्री हो जाएगा। अच्छा जी, और ये पिचहत्तर डिग्री है, तो ये एंगल कितना आ जाएगा, पिचहत्तर प्लस में चालीस कितना होता है, पाँच सात और चार ग्यारह, एक सौ अस्सी में से एक सौ पंद्रह और जाएंगे तो कितना बचेगा भाई, तो सीधी सी बात है पैंसठ बचेगा कि नहीं बचेगा, ये हो गया पैंसठ, है ना, क्योंकि तीन कोणों का योग कितना होता है, एक सौ अस्सी डिग्री तो होता है, और क्या होता है। अब एंगल एस निकालना था, ये तो हमारा पैंसठ डिग्री आया भाई, टी एस क्यू निकालना, ये एंगल निकालना है, तो 180 डिग्री में से एक सौ पैंसठ घटाओगे ना, पैंसठ खाली घटाओगे कितना बचेगा भाई, तो सीधी सी बात है 115 ही बचेगा। ये पूरा एंगल क्या है, 180 डिग्री है, हमने ये निकाल लिया, 180 में से पैंसठ घटाओ क्या बचेगा, सीधी सी बात है 115 बचेगा। डी ऑप्शन हमारा ठीक है यहाँ पे। उसके बाद है भाई ये क्वेश्चन, देखो भाई इस क्वेश्चन का जो कंसेप्ट है वो मैंने भी नहीं पढ़ा है अभी, लेकिन मेरे को थोड़ा थोड़ा याद आ रहा है जितना मैंने पढ़ा था उसके हिसाब से। अगर मैं इसको एग्जाम में सोल्व करने की कोशिश करता तो कैसे करता। देखो ये कंसेप्ट बेस है और कंसेप्ट हम आगे पढ़ेंगे फिर हम निकालेंगे। देखो ये यहाँ पे बोल क्या रहा है, ये एक ट्रायंगल ए बी सी है, ए बी सी, डी और ई और एफ ये पॉइंट है, मिड पॉइंट है, मिड पॉइंट है बी सी, सी ए और ए बी के ऊपर। बी सी के ऊपर है हमारा डी, ये डी, सी ए के ऊपर है हमारा ई, ठीक है, और ये ए बी के ऊपर है एफ। इसने बोला है कि जो बी सी की लेंथ है वो है पच्चीस पॉइंट छः, सी ए की है भाई अठारह पॉइंट आठ और जो ए बी है उसकी है बीस पॉइंट चार। और इसने बोल दिया कि पेरीमीटर निकालना है ट्रायंगल डी ई एफ, इस ट्रायंगल का पेरीमीटर निकालना है। इसके दो तरीके हैं वैसे तो सोल्व करने के, एक बेसिक वे है, एक जो छोटा तरीका है, लेकिन वो छोटा तरीका भी मुझे अभी ध्यान थोड़ा कम है, वो कंसेप्ट मैंने पढ़ा है लेकिन वो आगे आएगा, आगे आने वाली वीडियो में तब मैं आपको बताऊंगा। लेकिन मैं फिर भी आपको थोड़ा हिंट दे देता हूँ क्या करना होता है। जब मिड पॉइंट होते हैं ना, तो बीस पॉइंट चार प्लस में अठारह पॉइंट आठ प्लस में पच्चीस पॉइंट छः, इसका सम करोगे कि तो कितना आएगा भाई, छः और चार दस और आठ अठारह, एक पावर पाँच और आठ और पाँच तेरह, आठ और पाँच, आठ और पाँच तेरह और एक चौदह, ठीक है, पावर एक दो तीन पाँच और एक छः, ठीक है। चौंसठ पॉइंट आठ को दो से भाग कर दो, दो तीन छः, दो दूनी चार, दो चौका आठ, बत्तीस पॉइंट चार इस क्वेश्चन का आंसर बन जाएगा अगर मेरा ये तरीका सही हुआ तो। लेकिन आपके लिए मैं यहाँ पे सीधी सी बात बोल देता हूँ, ये तो मैंने आपको ऐसे बताया है, आप इसको चेक ज़रूर करें क्या ये मैंने सही बताया नहीं बताया है, क्योंकि मेरे को कन्फर्म है नहीं, लेकिन ये अभी सामने आया क्वेश्चन तो मैंने आपको करा दिया। अभी गलत कराया सही कराया वो आगे की बात देखेंगे। फिलहाल आप इसको एक बार चेक कर लीजिएगा कि ये सही है, नहीं तो मैं आगे आने वाले कंसेप्ट में आपको ये कंसेप्ट भी बताऊंगा और ये क्वेश्चन भी कराऊंगा। और ये है आज इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन। देखो भाई ट्रायंगल है हमारा ए बी सी, इसमें मिड पॉइंट है भाई हमारे पी और क्यू, ए बी के ऊपर पी है और ए सी के ऊपर क्यू है। R is a point on P Q, P Q के ऊपर आर एक पॉइंट है, सच that जो पी आर का रेशियो है वो है तीन और आर क्यू का है पाँच, और क्यू से लेके आर तक, जो क्यू से लेके आर तक ये रेशियो की अब लेंथ भी बोल दी है, ये बीस सेंटीमीटर है। Then what is the length of B C की लेंथ बतानी है। तो देखो भाई सीधा सा क्वेश्चन है, ज़्यादा दिमाग लगाना नहीं। तीन रेशो पाँच है, पाँच की वैल्यू हमें बोल रखी है बीस, मतलब चार गुना, तो ये भी हो जाएगी चार गुना चार तीन बारह, ये आ गई बारह, ठीक है भाई। और ये लेंथ ये क्या होती है, ये इस लेंथ का डबल होती है, हाँ जी होती, क्योंकि मिड पॉइंट है, मिड पॉइंट है तो ये बराबर बराबर पे होंगी, हाँ जी बराबर होंगी, तो ये लेंथ निकालनी है, बीसी निकालनी, तो बीसी कितनी हो जाएगी, बीस प्लस में बारह, बीस प्लस में बारह बत्तीस, बत्तीस का हाफ कर दोगे कितना आएगा, दो एकम दो, दो छः बारह, सोलह। अरे गड़बड़ कहाँ कर दी भैया, बीसी निकालनी है, बीसी क्या होती है, इसका दुगना होती है, तो ये टोटल कितनी है, बीस प्लस में बारह कितना हो जाएगा भाई बत्तीस, बत्तीस का दो गुना करोगे कितना हो जाएगा, चार छः चौंसठ। इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा सी ऑप्शन हमारा यहाँ पे ठीक हो जाएगा। तो आज हम इस वीडियो में इतना ही क्वेश्चन करते हैं guys, thank you so much. Video आपको ठीक लगी तो लाइक करना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करना।